सो हलो फ्रेंट्स वेलकम टू आवर चैनल पीसे अम नालिज तो फ्रेंट्स आज की सेक्शन में हम लोग कबर करेंगे पढ़ेंगे और सीखेंगे जी हाँ साइंस क्लास 10 की बात करें तो फिलाल आज की से वीडियो में यूनिट नमबर 9 का स्टेडी करने वाला है जिसका नाम अनुआ सिक्ता यूम जय विकास तो इस चप्टर से रिलेटर जितने भी यूनिट नमबर 9 जिसका नाम है अनुआ सिक्ता यूम जय विकास और फिलाल एक चीज में आपको बता दो यदि आप चाहते हैं कि इस एप का इस एप को आप यूस करना चाहते हैं इस एप का लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ जाकर सिंपली आपको एप को इसटाल कर लेना है तो चलिए सुरू करते हैं उनिट नमबर 9 जिसका नाम है अनुआ सिक्ता यूम जय विकास तो चलिए सुरू करते हैं तो रुको जरा सबर गोरो जी हां एंस्याइटी साइंस क्लाश 10 की बात करें तो फिलाल आज किस वीडियो में यूनिट तंबर 9 का इस टड़ी करने वाले हैं जिसका नाम है अनुवान सिकता यूं जय विकास तो इस चप्टर से रिलेटर जितने भी यम्स की कोशन पूट इसली स्टेप बाइस्टेप स्टड़ी करेंगे आज की इस वीडियो में अन्तक हमार साथ में बने रही है फास्ट अमा अट प्ले जामार चैनल पीसे आम नालेज को भी सब्सक्राइब कर लेजिए ऐसले टेस्ट वीडियो पाने के लिए एस माइने में जनुमाज शोकर्मा आप देख रहां पीसे आम नालेज चैनल तो चलिए सूर करते हैं कोशन नमबर वन पूट अप होता है करा कि निमले लिखित कतनों पर विचार किजी ए में करा कि दूसरी पीडि में पाली पीडि से बिवित्ता अलेंगी की जनान की या तुसरी को अपरभाभी करते हैं करो कि कथनों में से कौन से कतना सकते हैं ..... सुमपल हम निच इसकोsix कर दिया क्यारा कि निगा निर्धारण के संदर में निलुखित कतनों पर विचार कीजे। पालम करा कि कुछ प्राडियों में लिंग निर्धारण निसेचित अंडे युगमक के उश्मायन ताप पर डिपेंड करता है सेकड में करा कि घुंगों में लिंग निर्धारण अनुवांसिक नहीं होता है थर्ड में करा की मनेश्यों में बच्चों कालिंग निर्धाराड उन्हें पिता से प्राप्त हुई गुर्शोत्रों पर डिपेंड करता है कारा की पूर्व कत्रों में से कौन से कता हैं सकते हैं A में करा की 1,2, B में करा की 1,2, C में करा की 1,3, D में करा की 1,2,3 तो question number second question number DC होने वाला है, मतलब भी statement number one, two and three सभी सही है आपे, तो इसको simply हम टिक कर दिया है, आगे बरते question number third की तरफ and question number third put up होता है, करा कि नियुक्त कतनों पर विजार किजिए, करा कि Charles Darwin ने प्राक्रितिक वराड़ द्वारा जय विकार्स का सिधान दिया, तरफ and question number third की बात करते हैं, आपसे number A सही होने वाला है, तो simply हमने A को टिक कर दिया, आगे बरते next question की तरफ and next question put up होता है, question number four and question number four is saying that, करा कि नियुक्त कतनों पर विचार किजिए, ये में करा कि पच्चियों, सरीश्रिप, जल, अस्तचर और अस्तंदारियों की चार पाध होते हैं, second में करा कि जियों में किसी अंग की आकरिती में समनता होने का एक मात्रकार समाज, समान, पूरवज, परंपरा है, करा कुई पूर कतनों में से कौन से कतना सरते हैं, A में करा केवल 1, B में करा केवल 2, C में करा की 1, 2, D में करा नहीं 1, नहीं 2, कोशन नंबर 4 की बात करते हैं, आपसर नंबर A से होने वाला, simply हमने इसको टिक कर दिया, आगे बढ़ते कोशन नंबर 5 की तरफ, and कोशन नंबर 5 पूटप होता है, करा कि आध्वुनिक मानों का उद्वाव निन्मलकित में से कहां हुआ A में करा कि यूरूप B में करा अप्रिका C में करा भारत D में करा कि उत्तर अमेरिका तो कोस्न अबरchu फिक्त की बात करते हैं आपसा नमबर B सही होने वाला है मतलब अप्रिका में हुआ था तो मैंने सिंप्लीज को टिक कर दिया आगे बरते कोशन नमर 6 की तरफ और कोशन नमर 6 पूट अप होता है करा कि जिवास में के संदर्वन निलखित कतनों पर विचार किजे A में करा कि किसी जीव के मिट्टी में दब जाने पर कि मिट्टी में सुलच्छा उसकी चाप को जीवास माना जा सकता है सेकंड में करा कि फासिल डेंटिंग के अंतगहत जीवास में पाई जाने वβे किसी एक तत्व के विविन समस्थानिकों के अनपात के अधार पर जीवास मगा समय निर्धाराण किया जाता है नेक्स्ट कारा कि उप्यूक कतनों में से कौन सी कतना सत्य है A में 1, B में 2 C में कारा कि 1, 2 दोनो D में कारा नहीं 1, नहीं 2 Q6 की बात करते है आपसन नंबर 6 से होने वाला है मतलब 1 और 2 दोनो तो सिंपली हमने इसको टिक का दिया आगे बार ते Q7 की तरफ Q7 पूट अप होता है करा कि निमलेखित कतनों पर विचार किजिए A में करा कि जीओ में पंक और आख दोनों ही एक ब्यापक अनुकूल का परिडाब है Q7 में करा कि आणविक जाती विरित जीओ में विकाश की शम्मंदों को खुजने का एक अध्यान है करा कि पूट कतनों में से कौन से कतन सते है A में करा कि केवल 1 B में केवल 2 C में 1, 2 दोनो D में नाही 1, नाही 2 तो Q7 की बात करते हैं आपसे नमबर C सही होने वाला है मतलब statement नमबर 1 और 2 दोनों ही सही या तो सिम्पलेमनिस को टिक कर दिया आगे बढ़ते कोशन नमबर 8 की तरफ जो की last question put up होने वाला इस chapter से related and question is saying that करा कि नमें लेकित कतनों पर विचार किजी A में करा कि मानाव जैव विकास के सिखर पर है करा कि जीव के निम्न अभिरूप से उचतर अभिरूप की प्रक्रिति को विकास का जा सकता है करें उप्यूप कतनों में से कौन से कतन सकते है A में करा केवल 1 B में केवल 2 C में 1 2 D में नाहीं 1 नाहीं 2 question number 8 की बात करते है option number D C उने वाला नाहीं 1 नाहीं 2 तो simply हम इसको tick कर दिया अब यहां से आप प्रणाम दे सकते है simply यहां पे नहीं और हां का दो option मिलेगा हां वाले option पे क्लिक करना है जैसे क्लिक करेंगे तो यह आप बतायागा कि सही उत्रों की शेंक है 8 है गलत उत्रों की शेंक है 0 है और प्रयास ना किए अगर प्रणाम की सेंक है 0 है तो इस प्रकार से आप खुशे भी इसका practice कर सकते है इस एप का link में description में दे रहा हूं जाकर कि आप को install कर सकते हैं आपको उपर टी पेंट करता है तो फिलाल मैंने unit number 9 को खतम कर दिया है जिसका नाम था अनुवान सिखता है M.J. विकाज ठीक है तो इस simply EMCQ का एक कोर्षान था और यदि आप notes वाला चाहते हैं तो उसका भी playlist आपको description में मिल जाकर को वहां से जो भी इस chapter का notes होता हो भी आप बहुत EGB में पर सकते हैं तो फिलाल आज के लिए इतना ही तो नेक्स्ट वीडियो में चाहते नंबर 10 के साथ में आपसे मिलते हैं थैंक्स फर वाचिंग खत्म भाई बाई टाटा गुड़ बाई गया